और क्या हाल है मेरे दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का shweta paak kala में स्वागत के साथ साथ अभिनंदन करती हूँ तथा अपने नए दोस्तों कैसे बोल सकती हूँ। हेलो, आप लोग कैसे हो? आज shweta paak kala में बना मखाने के द्वारा तैयार लड्डू जो हेल्दी के साथ साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होते हैं। बहुत थोड़ी सामग्री के द्वारा ये लड्डू बन जाते हैं। इस मखाने को हमने खोए के द्वारा बना के तैयार किया है। आप इसको किसी भी व्रत में बना के तैयार कर सकते हैं, चाहे वो एकादशी का हो, सोमवार का हो या फिर नवरात्र का। आप इसको एक हफ्ते से दस दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। चलो दोस्तों, हम आप इसको मिलकर बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए जो सामग्री उसको देख लेते हैं। आज हम makhane ka laddu बनाने जा रहे हैं, जिसके लिए हमने 50 ग्राम मखाना लिया है। मखाना बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है, इसके अंदर बहुत अधिक मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है, कैल्शियम और आयरन से भरपूर होता है, जो बच्चों के ग्रोथ के लिए बहुत फ़ायदा करता है। आप इसको व्रत में भी बना सकते हैं या बिना व्रत के भी तैयार कर सकते हैं। और झटपट बनने वाली रेसिपी है। मखाना बहुत हेल्दी होती है, इसको अपने खाने में ज़रूर शामिल करिए। साथ ही साथ हमने 200 ग्राम खोया लिया है। 50 ग्राम मखाना के लिए 200 ग्राम हमने खोया लिया है। अब सबसे पहले मखाने को हमने ड्राई रोस्ट कर लेना है। इसके लिए हमने गैस पे एक पैन रख दिया, पैन गर्म हो गया। मखाने को हमने पैन के अंदर डाल देना। ग्राम में मखाना 50 ग्राम में। लो फ्लेम पे चलाते हुए इसको भून के तैयार करते हैं, क्योंकि मखाना बहुत ही हल्का होता है। अगर इस फ्लेम को आप मीडियम या हाई कर देंगे तो मखाना जल जाएगा, इसका कलर चेंज हो जाएगा। और इस तरह से देखिए मखाना भून के तैयार हो गया है। अब हमने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया और पूरी मखाने को एक प्लेट के अंदर निकाल के रख लेते हैं। जब मखाना पूरी तरह से ठंडा हो जाए उसके बाद ही इसको हमने पीस के तैयार करना है। और इस तरह देखिए एकदम से क्रिस्पी मखाने भून के तैयार हुए। अब हमने एक मिक्सी का जार ले लिया और जार के अंदर पूरे मखाने को डाल देते हैं। चार से पाँच हमने इलायची ली थी, जिसकी बारीक छिलके को निकाल दिया था। और इस तरह इलायची के दाने को भी इसके अंदर डाल देते हैं। पीसते समय इसको पीस लेंगे तो इसका फ्लेवर मखाने के अंदर बहुत अच्छा आएगा। और इस तरह देखिए मखाने को पीस के हमने पाउडर के रूप में बना के तैयार कर लिया। जब मखाना पूरी तरह से ठंडा हो जाए उसके बाद इसको हमने पीस के तैयार करना है। गैस पे वापस से हमने उसी पैन को रख दिया, उसके अंदर दो टेबलस्पून देसी घी डाल दिया। देसी घी डालने के बाद जो मखाने का पाउडर बना के रखा है पूरे पाउडर को इसके अंदर डाल देते हैं। गैस की फ्लेम एकदम से लो रखेंगे और लो फ्लेम में घी के साथ इसको अच्छी तरह से मिला लेते हैं। इससे मखाने के अंदर एक खुशबू भी बहुत अच्छी आती है और ये काफ़ी दिनों तक आप इस लड्डू को स्टोर करके रख सकते हैं। एक हफ्ता से दस दिन तक ये लड्डू बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। मखाने के पाउडर को सिर्फ दो मिनट तक हमने घी के साथ भून के तैयार किया। मखाने का पाउडर भी भूनते समय गैस की फ्लेम हमने एकदम से लो रखा था। अब इसके अंदर एक कटोरी हमने नारियल का बुरादा डाल दिया। ग्राम में नारियल का बुरादा 25 ग्राम है। इसको डाल के मिला देते हैं। गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और गरम कढ़ाई गरम मखाने के पाउडर में इसको अच्छी तरह से मिला लेते हैं। एक हमने थाली ले ली और थाली के अंदर जो 200 ग्राम हमने खोया लिया है पूरे खोए को इसके अंदर निकाल लिया। ये घर का बना हुआ खोया, जब हमने खोया को बनाया था तो इसको थोड़ा सा भून दिए थे, जिससे इसका हल्का सा कलर चेंज है। इस तरह से आप खोए को बना के तैयार करेंगे तो लड्डू काफ़ी दिनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। अब इसके अंदर जो हमने मखाने और नारियल को भून के तैयार किया पूरे को इसके अंदर डाल देते हैं। मखाने के साथ खोए को अच्छी तरह से मिला लेते हैं। मिलाने के बाद इसके अंदर हमने चार से पाँच टेबलस्पून देसी खांड डाल दिया।
आप चाहें तो इसके अंदर बूरा डाल लीजिए या फिर चीनी का पाउडर भी डाल दीजिए। ग्राम में लगभग 50 ग्राम के करीब है। हमने 50 ग्राम मखाना लिया था 200 ग्राम खोया लिया और 25 ग्राम नारियल का बुरादा। अगर आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हो तो चीनी की क्वांटिटी को अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर लीजिए। अब इसके अंदर दो टेबल स्पून हमने देसी घी डाल दिया। देसी घी को डाल के अगर आप लड्डू को बनाएँगे तो लड्डू काफ़ी दिनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। इस तरह देसी घी को अच्छी तरह से हमने मिला लिया और मिलाने के बाद देखिए मिश्रण पूरा बन के तैयार हो गया। अब इसके हमने लड्डू बना के तैयार कर लेने। इसके लड्डू बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती, वीडियो पसंद आती तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। और मुझे कमेंट करके बताइएगा इस तरह आपने मखाने और मावा के द्वारा लड्डू को बना के तैयार किया तो आपको कैसा लगा। अब इस लड्डू को एक प्लेट के अंदर रख लेते हैं। इसी प्रोसेस के द्वारा बाकी मखाने के भी लड्डू हमने बना के तैयार कर लिए। स्वाद के साथ साथ सेहत का भी ध्यान रखें, हेल्दी बनाइए, हेल्दी खाइए। और इस तरह देखिए बहुत ही टेस्टी है लड्डू बन के तैयार हुए, एकदम से मुंह में घुल जाने वाले। एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। आपने अपना कीमती समय निकाल के हमारे वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।